Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ Heeramandi वेब सीरीज़ का सेकंड पार्ट। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन कर लीजिए और इसके फर्स्ट पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब पाँचवें एपिसोड की शुरुआत होती है आलम से, जो फरीदन के कहने पर अपनी नथ उतराई की रस्म से भाग चुकी होती है और वो भागकर सीधा ताज के पास पहुंचती है। ताज आलम को देख के खुश हो जाता है और उससे मिलने आता है और इतनी रात गए आने का कारण पूछता है। ये सुन आलम भी हैरान होती है और फिर वो उसे खत दे देती है जो फरीदन ने भिजवाया था। खत देख के ताज कहता है कि उसने तो ऐसा कोई खत नहीं भिजवाया और ना ही वो उस दिन उससे मिलने आया था। तभी बातों में ताज को पता चलता है कि आलम Heeramandi की रहने वाली है और ये जानकर उसका दिल टूट जाता है, क्योंकि जिस जगह से उसे नफरत थी आज वो उसी जगह की लड़की से प्यार कर बैठा है। आलम की सच्चाई जानकर ताज उसे एक्सेप्ट नहीं कर पाता और उसे वहां से वापस जाने को कह देता है। अब मलिका को इतना सदमा लगता है कि वो अपने सारे गहने आग में फेंक कर ऊटपटांग हरकतें कर रही होती है तो बेबोजान उसे संभालती है। वहीं दूसरी तरफ फरीदन बहुत खुश होती है क्योंकि उसने मलिका का घमंड चूर करने के लिए आलम को भगा दिया था। इतना ही नहीं, फरीदन इस खुशी को मनाने के लिए अपने महल में अंग्रेज और नवाबों के लिए पार्टी भी रखती है ताकि मलिका ये देख के और दुखी हो। उधर आलम कहीं नहीं जाती, वहीं बैठी होती है। तब ताज आकर उससे कहता है कि इतनी रात गए यहाँ बैठना सही नहीं है, इसलिए चलिए हम छोड़ देते हैं। पर आलम वापस Heeramandi जाने के लिए मना कर देती है क्योंकि वो tawaif नहीं बनना चाहती। अब ताज उसे अपने घर लेके जाता है और कहता है कि तुम यहाँ एक दो दिन रुक सकती हो, इसके बाद डिसाइड कर लेना कि तुम्हें कहाँ जाना है और अगर कोई तुमसे पूछे कि तुम कौन हो तो कहना कि तुम मेरे दोस्त सरफराज की बहन हो। आलम खुश होती है कि अब उसे Heeramandi नहीं जाना पड़ेगा। मलिका की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है क्योंकि वो आलम को Heeramandi की मालकिन बनाना चाहती थी, पर उसने भागकर उसके सारे सपने को चूर चूर कर दिया। अब अगली सुबह आलम की मुलाकात ताज की दादी से होती है। ताज की दादी को आलम बहुत पसंद आती है, पर ताज के पिता को डाउट होता है कि आलम सरफराज की बहन नहीं है क्योंकि वो आज तक किसी सरफराज से नहीं मिले थे। पर ताज के पिता उसे कुछ कहते नहीं और वो भी आलम को रहने की इजाज़त दे देते हैं। अब बेबो क्रांतिकारियों से जाके मिलती है तो वहाँ पर ताज के दोस्त बल्लाज से पूछती है कि आलम कैसी है, तो वो कहता है कि आलम बिल्कुल सेफ है और बहुत खुश है और ताज के घर वालों को भी आलम से कोई प्रॉब्लम नहीं। ये सुन के वो बहुत खुश होती है। अब ताज और आलम आपस में बात कर रहे होते हैं तो ताज आलम से कहता है कि तुम मेरी दादी से ज़्यादा घुलो मिलो मत, क्योंकि थोड़े दिन बाद जब तुम यहाँ से चली जाओगी तो उन्हें अच्छा नहीं लगेगा। इस पर आलम कहती है कि चाहे जो कुछ भी हो जाए मैं वापस Heeramandi नहीं जाऊंगी। इसके बाद बेबोजान और वहीदा को दिखाया जाता है, जहां वहीदा आज अंग्रेजी ऑफिसर हिंडरसन को अपना मुजरा दिखाने जा रही होती है और उसका सोचना होता है कि आज वो हिंडरसन को अपना साहब बना के रहेगी। अब जब वहीदा अपना मुजरा करती है तो हिंडरसन बस बेबो को देखे जा रहा होता है। फिर बेबो और हिंडरसन एक कमरे में चले जाते हैं। ये देख के वहीदा बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है कि मलिका की तरह बेबो ने भी उसे धोखा दे दिया, उसका दिल टूट जाता है और फिर वहीदा पूरे होटल में तमाशा शुरू कर देती है।
अब ये होटल बलोच फैमिली का होता है और ताज वहीं अपने दोस्त बलराज के साथ बैठा होता है। तमाशा देख के बलराज कहता है कि ऐसी होती है Tawaif की ज़िंदगी और ऐसी ज़िंदगी से भाग कर आई है आलम। अगर आपने फिर से उसे Heeramandi भेज दिया तो वो भी इसी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाएगी। ये सुन ताज कुछ सोचता है और घर जाकर आलम से कहता है कि तुम्हारे भाई सरफराज का खत आया है कि उन्हें सरकारी काम से वापस आने में एक महीना लगेगा, इसीलिए आप यहाँ एक महीना और रुक सकती हैं। ये सुन के आलम खुश हो जाती है और पूछती है कि क्या वो दो महीने यहाँ रुक सकती है। ये सुन ताज मुस्कुराने लगता है क्योंकि वो भी चाहता होता है कि आलम यहीं पर रहे। अब बेबो के धोखे से वहीदा बहुत ज़्यादा गुस्से में होती है और बदला लेने के लिए वो अपना सारा सामान लेकर फरीदन के पास पहुंचती है, जहाँ वो फरीदन को बताती है कि उसके पास रेहाना के कत्ल वाली फाइल है। ये सुन फरीदन खुश होती है और कहती है कि आप जल्दी से वो फाइल ले आइए, हम मलिका को नहीं छोड़ेंगे। इधर उस्ताद को बाजार में आलम ताज की दादी के साथ देखती है और ये बात उसे पचती नहीं, इसीलिए वो ये खबर लेकर सीधा मलिका के पास पहुंचता है, जहां वो मलिका से कहता है कि कल ईद है तो आप बलोच कोठी ज़रूर जाइएगा, आपको वहां आपका चांद मिल जाएगा। अब अगले दिन ताज की फैमिली ईद का जश्न मनाती है, तभी वहाँ पर मलिका पहुँच जाती है, जिसे देख के आलम डर जाती है। मलिका ताज के पिता को इनडायरेक्ट बताने वाली होती है कि उससे पहले ताज आलम का सच सबको बता देता है कि आलम कहाँ से आई है और कौन है। साथ ही वो ये भी बताता है कि आलम से प्यार करता है और उसे शादी करना चाहता है। ये सुन के दादी का दिल टूट जाता है क्योंकि अब तक ताज ने उनसे भी झूठ बोला था। तब मलिका कहती है कि इम्पॉसिबल है, आज तक किसी नवाब ने किसी Tawaif से शादी नहीं की और आप तो तवाइफ़ों से नफ़रत करते हैं। वहाँ से जाते हुए मलिका आलम से कहती है कि आपकी खुशी के लिए हम आपको मोहलत देते हैं क्योंकि हमें पता है कि तवाइफ़ों के प्यार का क्या नतीजा होता है। और यहीं पर पांचवा एपिसोड ख़त्म होता है। छठे एपिसोड की शुरुआत में वहीदा मलिका को ताना मारते हुए कहती है कि आपसे अपनी बेटी तो संभाली नहीं जाती तो फिर Heeramandi कैसे संभालेंगी। इस पर मलिका कहती है कि पतंग दूर जरूर गई है बट अभी भी हमारे पास है। और वे जाते हुए महल की चाबियाँ वहीदा को ना दे के बेबो को दे के जाती है। इसे वहीदा को बहुत बुरा लगता है। फिर हमें ताज को दिखाया जाता है जिसे उसके पिता ने घर से निकाल दिया था, इसीलिए ताज अपनी दूसरी कोठी पर जाता है जिसे उसके मामा संभालते होते हैं। वहाँ ताज के साथ आलम को देख के मामा को अच्छा नहीं लगता। वो ताज से कहते कि तुम्हारी शादी इससे हुई नहीं, इसीलिए ये लड़की यहाँ नहीं रह सकती क्योंकि शादी से पहले तो ऐसे Tawaif ही आती हैं और अगर ये यहाँ रही तो हम यहाँ पर नहीं रहेंगे। इस पर ताज कहता है कि चाहे कुछ भी हो जाए ये यहीं पर रहेगी और अगर आपको जाना है तो मैं आपको रोकूंगा नहीं। ये सुन ताज के मामा वहाँ से चले जाते हैं। अब रात में वहीदा को देखते हैं जो ज़मीन से रेहाना के कत्ल वाली फाइल निकाल रही होती है। असल में उसने ये फाइल जानबूझकर सही सलामत रखी थी क्योंकि उसे पता था कि ये फाइल कभी न कभी काम ज़रूर आएगी। तभी महल के गेट पर दो क्रांतिकारी आते हैं जिन्हें बेबोजान पैसे देती है।
अब ये सब वहीदा देख लेती है और हंसते हुए कहती है कि आपा मुझे चोर कहती हैं, पर असल में तो चोर उनकी औलाद है। तो बेबो जान कहती है कि मैंने तो सही मकसद के लिए पैसे चुराए हैं। फिर चाबियाँ देते हुए कहती है कि अगर आप गलत मकसद के लिए पैसे लेना चाहती हैं तो ले सकती हैं, पर वहीदा नहीं लेती। अब दूसरे दिन वहीदा उस फाइल को लेकर फरीदन के पास जाती है और उसे वो फाइल दे देती है। फिर दोनों वो फाइल ऑफिसर कार्टराइट को देने चल देती हैं। तभी वहाँ पर उस्ताद आकर बताता है कि वो lahore में है ही नहीं, वो तो पंद्रह दिन के लिए बाहर गया है। ये सुनकर वहीदा को बहुत गुस्सा आता है और कहती है कि मलिका बहुत चालाक है, वो पंद्रह दिन में पूरा खेल बदल कर रख देगी। इस पर फरीदन कहती है कि मैंने तो पंद्रह साल इंतज़ार किया है, आप पंद्रह दिन का इंतज़ार कर लीजिए। इधर हम आलम और ताज को देखते हैं जिनका प्यार परवान चढ़ने लगता है। दोनों एक दूसरे से इस कदर प्यार करते हैं कि इंटीमेट हो जाते हैं। अब इसके बाद हमें मलिका को जुल्फ़िकार के साथ दिखाया जाता है। यहाँ जुल्फ़िकार मलिका को बताता है कि ये फरीदन बहुत पहुंची हुई चीज़ है, उसके खिलाफ हर शहर में केस चल रहे हैं और वो कई नवाबों के साथ फ्रॉड कर चुकी है और तो उसने एक नवाब को चौदह साल की उम्र में भी मार डाला था। मलिका को फरीदन के साथ हर नवाब की फ़ोटो हाथ में लग जाती है, मतलब समझो कि उसे इक्का मिल गया, क्योंकि अगर ये फ़ोटोज़ पुलिस के हाथ लग गई तो फरीदन को फांसी की सज़ा या उम्र कैद की सज़ा मिलनी तो तय है। ये जान के मलिका बहुत खुश होती है। अब इसके बाद हम फरीदन को देखते हैं जो सज धज के अपनी फ़ोटोज़ खिंचवा रही होती है। तभी वहाँ पर मलिका आती है। दोनों एक दूसरे को ताना मारते हुए फ़ोटोज़ खिंचवाती हैं। फिर मलिका की नज़र पच्चीस साल पुरानी फाइल पर जाती है, जिसे देख के वो काफ़ी शॉक्ड होती है और समझ जाती है कि ये ज़रूर वहीदा ने दी होगी। फिर मलिका फरीदन को उसके सारे नवाबों के साथ की फ़ोटोज़ दिखाती है और बताती है कि ऐसी और भी फ़ोटोज़ पड़ी हैं, अगर मैंने पुलिस को इसके बारे में बता दिया तो तुम आज ही अरेस्ट हो जाओगी। फिर जाते हुए मलिका कहती है कि तुम ये फाइल छुपा दो, मैं तुम्हारे राज छुपा दूंगी। ये देखकर फरीदन को गुस्सा तो बहुत आता है पर वो कुछ कर नहीं पाती। अब रात में फरीदन वहीदा को अपने पास बुलाती है और कहती है कि इस फाइल में तो कोई सबूत ही नहीं है। फाइल को देख वहीदा को शौक लगता है और वो समझ जाती है कि सबूत फरीदन ने ही गायब किए होंगे। एक बार फिर से वहीदा को धोखा मिलता है और उसी गुस्से में वो पूरी फाइल जला देती है। वहीदा समझ जाती है कि मलिका से पंगा लेना सही नहीं, इसीलिए वो मलिका के पास जाती है और उससे अपने किए की माफ़ी मांगती है, तो मलिका भी उसे माफ़ कर देती है। मलिका कहती है कि उसकी अपनी बेटियां तो इस काबिल रही नहीं कि वो यहाँ की हुजूर बने, इसीलिए मेरे बाद तुम्हारी बेटी समा हुजूर बनेगी। फिर हम इकबाल को देखते हैं जो जेल से छूटते ही सीधा सत्तो के पास जाता है और साइमा के बारे में पूछता है, पर कोई उसे कुछ भी नहीं बताता। तभी वहाँ मलिका आती है जो इकबाल से माफ़ी मांगते हुए कहती है कि अंग्रेज़ों ने तुम्हारे ऊपर बहुत सारे चार्जेस लगाए थे, इसीलिए रिहा करने में थोड़ी देरी हो गई। साथ ही वो साइमा के बारे में झूठ बोलते हुए कहती है कि वो तो तुम्हारे पकड़े जाने वाले दिन ही भाग गई और तुम्हारे लिए कड़ा छोड़ गई। अब ये सुन इकबाल का दिल पूरी तरह से टूट जाता है। फिर अगले दिन बेबो हिंडरसन के ऑफिस जाती है और उससे फ्लर्ट करती है।
तभी एक सिपाही आकर हिंडरसन को बताता है कि आपके कहे मुताबिक हथियार और बॉम्ब्स आ गए हैं। तब हिंडरसन अपने पास रखे नक्शे को दिखाते हुए कहता है कि सेफ्टी में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। इधर हम ताज को आलम के साथ देखते हैं जो उससे पूछता है कि क्या वो उससे शादी करेगी, तो आलम भी मान जाती है। अब हथियार की सारी जानकारी बेबो अपनी क्रांतिकारी साथियों को देती है ताकि वो लोग वहाँ से हथियार चुरा सकें। सबके जाने के बाद बेबो ताज से आलम के बारे में पूछती है तो ताज कहता है कि आलम बहुत खुश है और जल्दी हम दोनों शादी करने वाले हैं। ये सुन के बेबो को बहुत खुशी होती है। अब शादी होने से पहले ताज अपनी कोठी में एक दावत रखता है जहाँ पर बड़े-बड़े नवाब और अंग्रेज आए होते हैं। असल में ये दावत अंग्रेजों को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए रखी गई थी ताकि वो पीछे से सारे हथियार चुरा सकें। अब दावत में कार्टराइट के साथ फरीदन भी आती है। फरीदन जब आलम से मिलने उसके कमरे में जाती है तो उसे वहाँ आलम तो नहीं मिलती, पर फरीदन को ताज के कमरे में बॉम्ब बनाने का सामान और अंग्रेजों के खिलाफ कई सबूत मिलते हैं। वहीं दूसरी तरफ क्रांतिकारियों को दिखाया जाता है जो पुलिस के भेस में हथियार चुराने आए होते हैं। वहाँ की रखवाली करने वाला एक पुलिस उनकी हेल्प करता है और फिर जब वो लोग हथियार लेके बाहर आने को होते हैं तो वही पुलिस वाला उन्हें धोखा दे देता है और बाहर से दरवाज़ा बंद कर देता है। दरवाज़ा बंद पाकर वो लोग समझ जाते हैं कि ये उन्हें फंसाने का प्लान था और दरवाजे के बाहर अंग्रेजी ऑफिसर खड़े होते हैं ताकि जैसे ही वो लोग बाहर निकलेंगे वो लोग उन्हें जान से मार देंगे। ये देख के वो लोग पीछे के दरवाजे से भाग निकलते हैं, पर अंग्रेजी पुलिस वाले उन्हें देख लेते हैं और उन पर फायरिंग करना शुरू कर देते हैं। एक गोली क्रांतिकारी हामिद को लग जाती है, पर फिर भी सभी लोग वहां से सामान सहित भाग निकलने में कामयाब हो जाते हैं। अब महल में आलम की मुलाकात फरीदन से होती है तो वो फरीदन से बहुत गुस्सा होती है क्योंकि उसने झूठा खत भेजकर उसे महल से भगवाया था। तब फरीदन कहती है कि ये सब तो मैंने तुम्हारे प्यार के लिए किया था और आज देखिए आप और ताज एक साथ हैं और शादी करने जा रहे हैं। पर आलम अब भी फरीदन से नाराज़ होती है। जब कार्टराइट फरीदन के साथ होता है तो उसे हथियार चुराने वाली बात पता चलती है और वहाँ से जाने को होता है। तब फरीदन कहती है कि उसे पता है कि चोरी किसने की, पर शर्त रखती है कि भले ही उसने अपनी माँ के खिलाफ लिया केस वापस ले लिया हो, पर वो मलिका और जुल्फ़िकार की तफ्तीश जारी रखेगा, उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाएगा। ये सुन कार्टराइट मान जाता है। तब फरीदन उसे ताज की कोठी के बारे में बता देती है। अब जब आलम अपनी शादी की तैयारियों में लगी होती है कि तभी कार्टराइट पुलिस वालों के साथ आकर कोठी में छापा मार देता है। पुलिस वालों को देख के आलम सारे सबूत छुपाने लगती है पर छुपा नहीं पाती और पकड़ी जाती है। वहीं सभी क्रांतिकारी आपस में बात करते हैं और कहते हैं कि उनके बीच कोई तो गद्दार है जिसने हमारे प्लान के बारे में अंग्रेजों को बताया है। तभी वहाँ एक आदमी आता है और बताता है कि ताज की कोठी पर पुलिस ने रेड मार दी और आलम को सबूत सहित उठा ले गए। अब ये सुन ताज को बहुत गुस्सा आता है और वो आलम को बचाने जाने लगता है, पर बाकी लोग उसे नहीं जाने देते। फिर हामिद कहता है कि तुम्हारा एक गलत कदम हमारी आज़ादी की लड़ाई को मिट्टी में मिला देगा, इसीलिए डिसाइड कर लो, या तो महबूबा या तो देश। ये सुनकर ताज शांत हो जाता है। इसके बाद कार्टराइट ताज और उसके पिता को पुलिस स्टेशन में बुलाता है क्योंकि कोठी उन्हीं की थी।
साथ ही कार्टराइट को शक भी होता है कि हो ना हो इसमें ताज का हाथ है। वह आलम को बुलाया जाता है जो ताज का इल्ज़ाम अपने सिर लेते हुए कहती है कि ये प्लानिंग तो मेरी थी, इसमें ताज का कोई हाथ नहीं। तब कार्टराइट कहता है कि ताज तो तुमसे शादी करने वाला था, तो फिर उसे तुम्हारे बारे में कैसे पता नहीं चला। इस पर ताज कहता है कि तवाइफों से शादी कौन करता है। असल में ताज आज़ादी के लिए अपने प्यार को कुर्बान करने को तैयार था। ताज के इस बयान से आलम का दिल टूट जाता है और उसे जेल हो जाती है और यहीं पर छठा एपिसोड खत्म हो जाता है। एपिसोड सात की शुरुआत मल्लिका और बेबो जान से होती है, जहां बेबो मल्लिका को आलम के अरेस्ट होने वाली बात बताती है और उसे छुड़ाने के लिए कहती है। तब मल्लिका कहती है कि अब आलम का ताज कहाँ गया, वो तो उससे शादी करने वाला था। फिर बेबो मल्लिका से रिक्वेस्ट करती है कि वो तो मुझे नहीं पता, पर आप आलम को छुड़वा दीजिए। जिसके बाद मल्लिका आलम को छुड़वाने पुलिस स्टेशन जाती है, पर कार्टराइट वहाँ नहीं होता, इसीलिए मल्लिका को इंतज़ार करना पड़ता है। असल में कार्टराइट जानबूझ के फरीदन के पास होता है ताकि मल्लिका को इंतज़ार करना पड़े। अब मल्लिका को कार्टराइट का इंतज़ार करते करते रात हो जाती है और फिर थोड़ी देर बाद कार्टराइट आता है। मल्लिका कार्टराइट से आलम को छोड़ने को कहती है, पर कार्टराइट कहता है कि आलम सबूतों के साथ पकड़ी गई और उसने खुद कहा कि वो क्रांतिकारियों के साथ मिली हुई है, इसीलिए हम उसे नहीं छोड़ सकते। तब मल्लिका कहती है कि वो आलम को छुड़वाने के लिए कुछ भी कर सकती है। ये सुन कार्टराइट उससे गाना और डांस करने को कहता है तो मल्लिका करने लगती है। फिर कार्टराइट उससे कपड़े उतार कर डांस करने को कहता है। इसमें मल्लिका को गुस्सा आ जाता है क्योंकि वो समझ गई थी कि आगे वो लोग क्या करेंगे। अब चूंकि आलम का सवाल था इसीलिए मल्लिका अपना शरीर ही सौंप देती है और फिर सभी अंग्रेज मल्लिका का रेप करते हैं। इसके बाद हम कार्टराइट को फरीदन के साथ देखते हैं जो बताता है कि उन लोगों ने मल्लिका के साथ क्या किया और कैसे उसे सबक सिखाया। कार्टराइट कहता है कि मैंने तुम्हारा और अपना बदला ले लिया। ये सुन फरीदन को बहुत दुख होता है क्योंकि वो मल्लिका का घमंड और गुरूर तोड़ना चाहती थी, न कि उसकी आबरू लुटवाना चाहती थी। फिर फरीदन रोते हुए कार्टराइट को जाने को कहती है। वहीं दूसरी तरफ मल्लिका को दिखाया जाता है जो आलम को तो छुड़वा लाई थी, पर जो कुछ भी उसके साथ हुआ उससे उसे बहुत बड़ा धक्का लगा था। वो उसे भूल ही नहीं पा रही थी। उसकी हालत बहुत नाजुक होती है। मल्लिका कहती है कि भले ही वो अच्छी बहन, अच्छी माँ, अच्छी माशुका या अच्छी इंसान ना बन पाई हो, लेकिन वो एक कमाल की Tawaif ज़रूर है। वहीं आलम बेबो से कहती है कि माँ के साथ जो कुछ भी हुआ उसकी जिम्मेदार सिर्फ वही है। साथ ही वो बेबो को बताती है कि वो प्रेग्नेंट है, उसके पेट में ताज का बच्चा है। ये सुन बेबो बहुत खुश होती है और कहती है कि ताज को इसके बारे में पता होना चाहिए, पर आलम मना कर देती है क्योंकि वो नहीं चाहती कि ताज की आज़ादी की लड़ाई में वो या उसका बच्चा बाधा बने। पर वो ताज के बारे में अपने बच्चे को ज़रूर बताएगी कि उसके पिता एक क्रांतिकारी हैं। अब उन दोनों की बातें वहीदा सुन लेती है और जाके मल्लिका को बता देती है। इसके बाद बेबो जब हामिद से मिलने जाती है तो वहाँ ताज बेबो से मिलता है और आलम का हालचाल पूछता है। तो बेबो उसे बहुत सुनाती है कि तुम ऐसे कैसे उसे अकेला छोड़ सकते हो।
फिर वो उसे बताती है कि आलम प्रेग्नेंट है और तुम बाप बनने वाले हो। ये सुन ताज बहुत खुश होता है और फिर सीधा अपने पिता के पास जाता है और कहता है कि वो आलम से शादी करना चाहता है, पर वो उसके लिए मना कर देते हैं। लेकिन ताज की दादी इस शादी के लिए मान जाती है और अगले ही दिन ताज और उसकी दादी आलम का रिश्ता लेकर मल्लिका के पास जाते हैं। ये देख के मल्लिका को बहुत घमंड होता है क्योंकि पहली बार कोई नवाब शादी का रिश्ता लेकर उसके घर पर आया था, इसीलिए वो पहले तो ताज की दादी की बेइज्जती करती है, पर फिर मान जाती है और कहती है कि अगली चांद की रात दस बजे तक अगर आप बारात लेकर नहीं आए तो आलम मुजरे पर बैठेगी। ताज की दादी और ताज इसके लिए मान जाते हैं। इसके बाद हम उस्ताद को देखते हैं जो इकबाल के पास आता है और साइमा की फ़ोटो दिखाते हुए कहता है कि अपनी साइमा अब बहुत बड़ी सिंगर बन गई है। ये देख के इकबाल उस्ताद से कहता है कि वो उसे साइमा के पास ले जाए। तब उस्ताद उसे बता देता है कि साइमा भागी नहीं थी, बल्कि मल्लिका ने उसे दो दो आदमियों के हाथों बेच दिया था। ये सुन इकबाल पूरी तरह से टूट जाता है। फिर हम बेबो को देखते हैं जो आलम की शादी का पहला कार्ड सबसे पहले फरीदन को जाके देती है और कहती है कि आपकी वजह से ही आज आलम और ताज एक होने वाले हैं। आलम की शादी के बारे में सुन फरीदन भी बहुत खुश होती है। वहीं ताज के पिता इस शादी से बिल्कुल भी खुश नहीं होते, पर दादी कहती है कि ये शादी तो होके रहेगी, तुम चाहे मानो या ना मानो। साथ ही वो उसे कहती है कि उसके इकलौते बेटे की शादी है तो उसे भी शामिल होना चाहिए, पर ताज के पिता नहीं मानते और गुस्से में चले जाते हैं। फिर इस शादी को तोड़ने के लिए वो सीधा कार्टराइट को कॉल करते हैं और उसे ताज के क्रांतिकारी होने वाली बात बता देते हैं। वहीं महल में सब आलम की शादी को लेकर एंजॉय करते हैं क्योंकि आज पहली बार Heeramandi में बारात आने वाली थी। पर जब ताज तैयार होकर अपनी दादी के साथ बारात लेकर निकलने को होता है कि तभी वहाँ कार्टराइट आ जाता है जो कहता है कि अंग्रेज़ों से बगावत करने के जुर्म में उसे गिरफ्तार किया जाता है। ताज समझ जाता है कि इस बारे में उसके पिता ने पुलिस वालों को बताया होगा, इसीलिए ताज अपने पिता से रिक्वेस्ट करता है कि वो उसे सिर्फ साढ़े दस बजे तक की मोहलत दे दे ताकि वो आलम से शादी कर सके। उसके बाद वो खुद अरेस्ट हो जाएगा, लेकिन वो नहीं मानते और पुलिस वाले ताज को ले जाते हैं। थोड़ी देर में मलिका को भी इस बारे में पता चल जाता है और वो जाके आलम को कहती है कि ताज नहीं आने वाला, इसीलिए अब तुम जाके मुजरे पर बैठो और ताज को भूल जाओ। ये हम फरीदन को देखते हैं जो खुश होकर आलम की शादी में आने को होती है। तभी वहाँ उस्ताद आकर बताता है कि कोई शादी नहीं होने वाली क्योंकि कार्टराइट ने ताज को गिरफ्तार कर लिया है और उसके ऊपर बड़ी-बड़ी धाराएं लगाई हैं। ये सुन फरीदन फ़ौरन कार्टराइट के पास आती है और उसे ताज को छोड़ने के लिए रिक्वेस्ट करने लगती है। तब कार्टराइट कहता है कि अगर ताज अपना मिशन और अपने साथियों के बारे में बता दे तो हम उसे अभी छोड़ देंगे, पर ताज कुछ भी नहीं बताता। फरीदन भी उससे बहुत कहती है पर ताज कुछ भी नहीं बताता, वो बस इंकलाब के नारे लगाता है। नारे सुन पुलिस वाले और गुस्से में ताज को मारने लगते हैं और एक डंडा सिर पर लगने से ताज की वहीं मौत हो जाती है।
ये देख के फरीदन के होश उड़ जाते हैं। वहीं आलम मुजरा तो करती है, पर साथ ही दुख भी होता है। तभी वहाँ फरीदन दौड़ती हुई आती है और बेबो को बताती है कि ताज अब इस दुनिया में नहीं रहा। बेबो फ़ौरन आलम को ताज के मरने की खबर बताती है, जिससे आलम पूरी तरह से टूट जाती है और सहम जाती है। और यहीं पर सातवां एपिसोड ख़त्म हो जाता है। अब आठवें एपिसोड में दिखाया जाता है कि आलम को ताज की मौत का इतना बड़ा सदमा लगता है कि वो चार दिन से कुछ भी खाती पीती नहीं, ना तो वो रोती है ना ही किसी से बात करती, बस बुत सी बन गई थी। आलम की यह हालत देख मलिका को उसके लिए चिंता होती है। बेबो आलम की यह हालत देख नहीं पाती, इसीलिए वो उसे ताज की कब्र के पास ले जाती है, जहां आलम जी भर कर रोती है। वहीं हम ताज के पिता को देखते हैं जो अंग्रेज़ों से कहते हैं कि उन लोगों ने ताज का मर्डर किया है। इस पर कार्टराइट कहता है कि हमने उसे नहीं मारा, बल्कि हमारे पुलिस स्टेशन पर क्रांतिकारियों ने हमला कर दिया था और उन्हें डर था कि कहीं ताज हमें उन लोगों के बारे में न बता दे, इसीलिए उन लोगों ने ताज को मार डाला। इस हादसे में हमारे दो पुलिसकर्मी भी शहीद हो गए। उल्टा वो ताज के पिता को Heeramandi के खिलाफ भड़काने लगते हैं। फिर अंग्रेज़ों के जाने के बाद ताज के पिता बहुत रोते हैं, क्योंकि उन्हें पछतावा हो रहा था कि उसे ताज को गिरफ्तार नहीं करवाना चाहिए था। के बाद फरीदन और मलिका को एक साथ दिखाया जाता है, जिन्होंने एक दूसरे को माफ़ कर दिया होता है। यहाँ मलिका फरीदन को महल की चाबियाँ देते हुए कहती है कि मेरी बेटियाँ इस काबिल नहीं कि वो इस महल को चला सके, और फरीदन की तारीफ़ करते हुए कहती है कि उसमें हमारी तरह साजिश, चालबाजी, फरेब और कमीनापन है, इसीलिए वो उसके बाद इस महल को अच्छे से चला पाएगी। इससे दोनों में अब अच्छी दोस्ती हो जाती है। पर वहाँ से जाने से पहले फरीदन चाबियाँ मल्लिका को वापस दे देती है और कहती है कि ये चाबियाँ तो मैं आपसे छीन कर ले जाऊँगी। अब वहीं दूसरी तरफ हम क्रांतिकारियों को देखते हैं जो अंग्रेज़ों पर हमला करने की तैयारी कर रहे होते हैं, पर क्योंकि अब उनके अड्डे के बारे में अंग्रेज़ों को पता चल गया था, इसीलिए वो वहाँ से तितर-बितर होने को होते हैं। तब बेबो उन्हें हथियार सहित अपने महल में ले जाती है, पर रास्ते में उनके एक साथी की मौत हो जाती है, पर फिर भी किसी तरह वो लोग महल के अंदर पहुंच जाते हैं। अब जब बेबो उन सबको तहखाने में ले जा रही होती है तो मलिका उन्हें देख लेती है पर कुछ कहती नहीं, बल्कि वो बेबो से सभी को लज्जों के कमरे में सम्मान पूर्वक ले जाने को कहती है। फिर मलिका सत्तों और फत्तों को जगाकर सभी के लिए खाने का प्रबंध भी करवाती है, क्योंकि अब मलिका का मकसद भी अंग्रेजों को देश से बाहर निकालने का बन गया होता है। वहीं फरीदन जब वली साहब के साथ होती है तो वो भी वली साहब को देश से अंग्रेज़ों को निकालने के लिए साथ देने को कहती है, पर वली साहब मना कर देते हैं और कहते हैं कि नवाबों को अंग्रेज़ों से कोई दिक्कत नहीं, और वो फरीदन को भी इस लड़ाई में शामिल होने से मना करते हैं। तब फरीदन कहती है कि वो इस लड़ाई में साथ ज़रूर देगी। साथ ही वो वली साहब को अपना साहब मानने से भी इनकार कर देती है। वहीं ताज की दादी को दिखाया जाता है जिनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। तब उनसे मिलने आलम आती है, जिसे देख के दादी बहुत खुश होती हैं। फिर वो आलम को अपनी पुश्तैनी अंगूठी देकर कहती हैं कि अब वो खुशी खुशी मर सकती हैं। इस बार आलम उन्हें चुप कराते हुए बताती है कि छोटा ताज जल्द ही आने वाला है, इसीलिए आपको कुछ नहीं होगा। अब ये सुन दादी और भी ज़्यादा खुश हो जाती है। इसके बाद सभी नवाबों को एक साथ दिखाया जाता है, जहां वली साहब बताते हैं कि Heeramandi की सारी tawaif अब अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत पर उतर आई हैं।
तब सभी नवाब डिसाइड करते हैं कि आज के बाद से वो लोग Heeramandi नहीं जाएंगे क्योंकि उन्हें अंग्रेज़ों से कोई पंगा नहीं लेना। इसके बाद मल्लिका और वहीदा को दिखाया जाता है। असल में जब से नवाबों ने Heeramandi छोड़ा होता है तब से महल सुनसान पड़ा होता है, सारे कारोबार ठप पड़े होते हैं, पर फिर भी तवायफ़ें रोज़ सस्ती और संवरती होती हैं क्योंकि यही उनका काम था जिसे वो छोड़ नहीं सकती। तब उस्ताद मल्लिका से कहता है कि वो जुल्फ़िकार से बात करे क्योंकि एक वही है जो सारे नवाबों को मना सकते हैं। अब उस्ताद के कहने पर मल्लिका जुल्फ़िकार से बात करने उसके महल जाती है, पर जुल्फ़िकार की पत्नी कहती है कि वो उसे नहीं मिलना चाहते। साथ ही कहती है कि जो नवाब अपनी पत्नी का ना हो सका वो Tawaif का क्या होगा। इसके बाद सभी तवायफ़ों की मीटिंग रखी जाती है जहां सबको समझ आता है कि अब कोई नवाब उनके मुजरे देखने नहीं आएगा। फरीदन कहती है कि मर्द ने तो हमारा साथ छोड़ दिया पर मिट्टी कभी साथ नहीं छोड़ती, इसीलिए एक बार उसके लिए जी के देखो। फरीदन का साथ देते हुए बेबो भी कहती है कि अब हमें भी आज़ादी की राह पर चलना चाहिए क्योंकि हमारा भी आज़ाद होने का पूरा अधिकार है। ये सुनकर सबसे पहले मल्लिका आगे बढ़ती है और फिर धीरे धीरे सभी साथ देने के लिए मान जाती हैं। अब हामिद हिंडरसन को मारने का प्लान बना रहा होता है। तब बेबो कहती है कि वो हिंडरसन को मारेगी क्योंकि उसने मुझे जलसे में बुलाया है, मैं उसे वहीं सबके सामने मारूंगी। अब अगले दिन हम जलसे में हिंडरसन को स्पीच देते हुए देखते हैं। तभी बेबो वहाँ सबके सामने हिंडरसन को गोली मार देती है और हिंडरसन वहीं मर जाता है। तभी बाकी पुलिस वाले आ जाते हैं तो हामिद उन्हें मारने लगता है। तब कार्टराइट पीछे से हामिद को मार देता है और बेबो पकड़ी जाती है। वहीं उस्ताद मल्लिका को आकर बताता है कि हिंडरसन मारा गया। ये सुन मल्लिका बहुत खुश होती है, पर जब उस्ताद ये बताता है कि उसे हमारी बेबो ने मारा, ये सुन मल्लिका के होश हो जाते हैं। फिर मल्लिका कहती है कि उसे गर्व है अपनी बेटी पर, दिलेर बच्ची है। इस पर उस्ताद कहता है कि उसकी ये दिलेरी Heeramandi की एक एक Tawaif पर भारी पड़ेगी, अंग्रेजी कोठे बंद करवा देंगे। तब मल्लिका कहती है कि बंद करवा दे, पर अब Heeramandi में महफिल समय आज़ादी पर ही चलेगी। वहीं जेल में बेबो को बहुत मारा जाता है और बार बार उससे उसके साथियों के नाम पूछे जाते हैं। तब बेबो सिर्फ आज़ादी कहती है। इसके बाद फरीदन को दिखाया जाता है जो मल्लिका को आकर बताती है कि कल रात अंग्रेज बेबो को सजाए मौत देने वाले हैं, इसीलिए अब हमें ही कुछ करना होगा, हमें बेबो का साथ देना होगा ताकि उसे ये ना लगे कि वो इस जंग में अकेली है। फिर सभी डिसाइड करती हैं कि वो सभी अंग्रेज़ों से जंग के लिए उनसे भिड़ जाएंगी। इसके बाद आलम के पास उस्ताद आता है जो उससे कहता है कि उसके लिए एक ऑफ़र है। असल में कार्टराइट एक रात के लिए तुम्हारे साथ सोना चाहता है, जिस पर आलम भड़क जाती है और कहती है कि आप चाहते हैं कि मैं उस आदमी के साथ सोऊं जिसने ताज को मारा, मेरी माँ की आबरू लूटी और अब मेरी आपा को पकड़ा है। तब उस्ताद उसे गन देते हुए कहता है कि इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा कार्टराइट से बदला लेने का, तुम इस बंदूक से उसे मार देना। अब आलम भी इसके लिए मान जाती है। वहीं हम बेबो जान को देखते हैं जो पिटने के बाद बेसुध पड़ी होती है और आज रात पुलिस वाले उसे मारने वाले थे। वहीं हम देखते हैं कि Heeramandi की सारी तवायफें सड़क पर उतर आई हैं और सभी बेबो के पास जा रही होती हैं। तभी उस्ताद बीच में से आलम को निकालकर कार्टराइट के पास ले जाता है और यहाँ कार्टराइट आलम के साथ इंटीमेट होने वाला होता है।
वहीं तवाइफों की भीड़ को पुलिस वाले रोकते हैं और उन्हें मारते भी हैं, पर ज़्यादा देर उन्हें रोक नहीं पाते और पूरी भीड़ पुलिस स्टेशन की दीवारों तक पहुंच जाती है। वहीं पुलिस स्टेशन के अंदर हम देखते हैं कि बेबो को मारने के लिए पुलिस वालों ने उसे सामने रखा है। मरने से पहले बेबो जब इंकलाब कहती है तो दीवार के पीछे पूरी भीड़ उसका साथ देते हुए जिंदाबाद का नारा लगाती है और फिर बेबो को एक ही ऑर्डर पर गोलियों से भून दिया जाता है। वहीं आलम भी कार्टराइट पर गोली चलाकर मार देती है। हालांकि बेबो के मरने से सारी औरतें आज़ादी की मुहिम में उतर जाती हैं और यहीं पर ये वेब सीरीज़ ख़त्म होती है। तो दोस्तों, अगर इस सीरीज़ की स्टोरी और मेरा एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।